Hi friends, welcome to Nisha easy recipes. आज हम हैदराबादी चिकन करी बनाएंगे, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ पे हम 1 के जी चिकन लेंगे। इसे हमने अच्छे से धो के ले लिए हैं। इसमें 3 टीस्पून Ginger garlic paste डालेंगे, 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1.5 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 2 टीस्पून धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, 1 टीस्पून गरम मसाला, यहाँ 1 कप धनिया पत्ता डालेंगे और आधा कप पुदीना पत्ता डालेंगे। आप पुदीना और धनिया बराबर भी ले सकते हैं। और आधा कप दही डालेंगे। इन सबको अब हाथ से अच्छे से मिला देंगे। अब ये अच्छे से मिल गई है। इसे हम ढक के 1 घंटे के लिए मैरिनेट होने देंगे। यहाँ हम हाफ कप Oil लेंगे। यहाँ 3 medium size का प्याज को इस तरह चॉप करके डाल देंगे। प्याज को अब अच्छे से भून लेना है। प्याज अब अच्छे से भून गई है। इसमें हम चिकन डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे।
यहाँ हम one teaspoon Kashmiri red chilli powder डालेंगे। सबको अच्छे से मिला लेंगे। अभी अच्छे से मिल गए है, इसे हम 10 मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे कुक होने देंगे। 10 मिनट बाद इसे फिर से एक बार अच्छे से मिला लेंगे। और इसे ढक देंगे। 10 मिनट बाद चिकन हमारी रेडी है। अगर आपको और करी चाहिए तो आप यहाँ पे एक कप गर्म पानी डाल सकते हैं और स्वाद अनुसार नमक भी डाल सकते हैं। इस तरह चिकन करी बनाने से बहुत ही ज़्यादा अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.